जय हिंद, मैं ललित खत्री और आज बात 10 के सिक्कों को लेकर। ये जानकारी अपने दोस्तों और परिवार को दीजिए और खासकर उन दुकानदारों को अवश्य दीजिए जो 10 के सिक्के लेने से मना करते हैं।
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
दस रुपए के सिक्कों को लेकर आम लोगों में इतनी गलतफहमी समा गई है कि अब लोगों ने असली सिक्के को भी नकारना शुरू कर दिया है। शहर में सिक्कों की बेकदरी का आलम तो यह है कि दुकानदार सिक्के लेता नहीं और ग्राहक सिक्कों को जेब में रखता नहीं। अब भला ये दस के सिक्के जाएं तो जाएं कहां? दुकानदार और ठेला लगाने वालों की बात तो दूर, दूध डेयरी वालों को भी अगर आपने दस का सिक्का थमा दिया तो आपको ऐसे देखने लगता है जैसे आपने कोई प्लास्टिक का सिक्का थमा दिया हो। और इतना ही नहीं, कुछ बैंक वाले तो ऐसे हैं जिन्होंने ग्राहक को सिक्के की पोटली के साथ वापस लौटा दिया है। दस रुपए के नकली और असली सिक्कों को लेकर शहर में गफलत बनी हुई है। किसी से अगर तर्क भी करो तो दूसरा सिक्के लेने से साफ मना कर देता है। बाजार में ग्राहक और दुकानदार के बीच इस मसले, इस मामले को लेकर कई बार तू-तू मैं-मैं हो चुकी है और नौबत तो हाथापाई तक आ चुकी है। जिला प्रशासन दस के सिक्कों पर कई बार अपने बयान दे चुका है, लेकिन प्रचार प्रसार की कमी की वजह से शहर में सिक्कों को लेकर गफलत बरकरार है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के मुताबिक दस रुपए के सिक्के के चौदह डिजाइन वैध है। दस रुपए का सिक्का भारतीय मुद्रा है और इसे लेने से इंकार करने पर राजद्रोह का मुकदमा भी दर्ज किया जा सकता है, क्योंकि इसको स्वीकार करने की वचन भारत सरकार देती है और सिक्के लेने से मना करने पर जेल भी हो सकती है। भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ उन्यासी ए, चार सौ उन्यासी ई के तहत सिक्के नहीं लेना अपराध है। ऐसे करने वाले के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ चौबीस एक के तहत मामला दर्ज हो सकता है। आरबीआई भी इस बारे में कह चुका है। अलग-अलग समय पर अलग-अलग डिजाइन के सिक्के जारी किए गए हैं, इनमें कोई भी सिक्का नकली नहीं है। अब अगर कोई भी दुकानदार सिक्कों को लेने से मना करता है तो उसके विरुद्ध कानूनी कार्यवाही को अमल में लाइए, क्योंकि भारतीय मुद्रा का सम्मान करना और करवाना हमारी जिम्मेदारी है और इस जिम्मेदारी को आपको और हमको मिलकर पूरा करना होगा, क्योंकि ये भारतीय मुद्रा के सम्मान की बात है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV India के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।